दुआरी बलबल में मकर संक्रांती पर लगने वाला सप्ता भर का पसु मेला चत्रा ही नहीं जर्खन का एक परसीद मेला है यहां मानों के हर जरूरी का शमान मिलता है साथ ही मनोरंजन के कई साधन भी इस मेले में उपलब्द रहता है हेलो नमस्कार दोस्तों महिं महिंदर आप देख रहे हैं आल इन वान यूटूब चैनल वन ही जीवन है यदि आप नए हैं तो हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें तथा दाएं तरफ दिये गए घंटी को भी दबाएं ताकि मेरे दौरा पोस्ट की गई वीड जल गर्मपून जो चत्रा मुख्याले से तक्रीवन 32 किलो मीटर तता हजारी बाग से लगवक 30 किलो मीटर के दूरी पर चत्रा हजारी बाग भाया कटकम साड़ी मार्ग पर मुहानी नदी के तट पर इस्थीत है जिसे बलबल दौरी के नाम से जाना जाता है बलबल में इस्थीत गर्म जल के च्छा कुंडों में से चार परमुख जल कुंडों में अस्नान का कारे किया जाता है इनमें तीन कुंडों में पुरूस अस्नान करते हैं जबकि एक गर्म जल कुंड मुख्य कुंड से लगवक 25 मीटर की दूरी पर इस्थीत है जहां महलाएं असनान करती हैं इसी गर्म जल कुण में महलाएं असनान करती हैं जिसका बाहरे द्रिशे को हम यहां पर दिखा रहे हैं यहां मा बागेश्वरी का अति प्राचिन मंदीर है तथा बगल में है भगवान सीव का भी मंदीर है जहां भगवान सीव अपने पूरे परिवार भगवान गनेश भगवान कार्तिके माता पारवती तथा नंदी के साथ पिराजमान है यहां सरधालू असनान करने के पस्चाद पूजा अर्शना हे तू पुछते हैं मुख्य मंदीर के बगल में ही एक भब्य हनुमान मंदीर का निर्मान कारिय चल रहा है जिसकी लागत कडोरों में बताई जा रही है यह मंदीर जगनात पूरी के डिजाइन पर अधारित है तथा मंदीर निर्मान का कार जगनात पूरी के कारियों के द्वारा ही किया जा रहा है इस मंदीर का निर्मान लाल पत्थरों से हो रहा है बलबल का यह मकर संक्रान्ती मेला जारखन में पसू मेले के लिए परसीद है यहां दूर दूर से लोग पसू खरीदने एवं बेचने के लिए आते हैं इस पसू मेले की सुरवात कोई असान कारिब नहीं था ताज मोहमद, गाजी गोप, रुपुशा, हीरादास, कैल गोप, मेघन गोप, मेहंदर सिंग भुकता जैसे कई लोगों के अथक परिश्रंग और मेहनद का ही फल है कि आज यहां इस परकार से भब्य मेले का आज़र बर्ति वर्स हो रहा है कितना किलो दूद देती है गाए भाजी ? 20 लिटर, एक त्त्तांग में, 10 लिटर कितना उसका रखे हैं रेठ ? एक लाग तिस हो जानग, कहां साय है ? बाराचेटी गया के बगलना है, जीटी रोट पर हुआ हुआ है बलबल के इस पसु मेले में आम आदमी के जर्रत के हर समान उपलब्द है कासा है भाईजी महराज गन इस मेले में मनोरंजन के धेरो साधा नूपलब्द होते है मौत का कुऊं, ब्रेक डांस, बड़े जुले, थियेटर, इत्यादी जो लोगों को खूब मनोरंजन करते हैं दोस्तों आज का सफर कैसा रहा हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताईएगा अधी अच्छा लगा हो तो लाइक और सेर भी कीजिएगा दोस्तों खोजर जनकारी का हमारा सिलसिला जारी है हमारे साथ बने रहे हम अगले वीडियो में आपको दिखाने जा रहे हैं एसिया का सबसे अधिक गर्म जनकुण जो हजारी बाग के बरकठा में इस्थीत सूरी कुण है तब तक के लिए हस्ये हसाईये और मस्त रही धन्यवाद